आखिर क्या होगा WrestleMania kick off press event में? क्या द रॉक कोडी रोड्स को दोबारा रोमन रेंस के खिलाफ मैच दे देंगे और हट जाएंगे इस सारे सिचुएशन से? आइए जानते हैं। दोस्तों welcome back to Wrestling Justice और 8 फरवरी 2024 ये वो तारीख होगी जब हमें साफ तौर पर पता चल जाएगा कि कोडी रोड्स का क्या डिसीजन होने वाला है, द रॉक का क्या डिसीजन होने वाला है, आखिर कौन रोमन रेंस को रेसलमेनिया में फेस करने वाला है। WrestleMania kick off press event में हमें सारी बातें पता चलने वाली है। ये जो है टी मोबाइल सेंटर से हमें देखने को मिल जाएगा शो और पीकॉक पर ये लाइव टेलीकास्ट होगा यूएसए में और डब्ल्यू डब्ल्यू ई के जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स है वहाँ पर भी इसकी लाइव स्ट्रीमिंग हो सकती है। द रॉक और Roman Reigns face to face आने वाले, कोडी रोड्स भी वहीं मौजूद होंगे। ये अभी तक एडवर्टाइज किया गया है इस शो के बारे में, इस इवेंट के बारे में। अब यहाँ हमें क्या चीज़ें देखने को मिल सकती है इसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहला तो ये डिसीजन मिल सकता है कि रोमन रेंस, कोडी रोड्स और द रॉक तीनों ही इस मैच का हिस्सा बनेंगे, एक ट्रिपल थ्रेट मैच बन जाएगा। The American Nightmare Cody Rhodes भी इस मैच में शामिल हो जाएंगे। कैसे होगा ये? तो भाई जैसे ही द रॉक और रोमन रेंस आमने सामने आएंगे, कोडी रोड्स भी वहीं देखने को मिलेंगे। अब क्योंकि द रॉक को इस सारी सिचुएशन के बारे में पता है कि कैसे फैंस कोडी रोड्स को भी देखना चाहते हैं, we want Cody के भी चांस लग रहे हैं। डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने भी इस सिचुएशन को भाई मॉनिटर किया है कि कैसे नेगेटिव रिएक्शन मिला है द रॉक को, कैसे उन्हें हेट मिल रही है। अब द रॉक काफ़ी बड़े सुपरस्टार है, बड़े नाम है, बड़े सेलिब्रिटी हैं और वो खुद नहीं चाहेंगे कि उनकी इमेज पर ऐसा धब्बा लगे कि वो आए सालों बाद मैच लड़ने के लिए रोमन रेंस के खिलाफ और उन्होंने एक hard working W W E superstar का स्पॉट छीन लिया, कोडी रोड्स का स्पॉट छीन लिया। एक रिपोर्ट में पता चला है कि ट्रिपल एच को एक महीने पहले से पता था कि द रॉक रोमन रेंस को फेस करने के लिए आने वाले रेसलमेनिया में, इसके बावजूद भी उन्होंने कोडी रोड्स को रॉयल रंबल मैच जिताया। तो ये भी एक बड़ी अपडेट सामने निकल कर आई है। तो कहीं ना कहीं ट्रिपल एच के डब्ल्यू डब्ल्यू ई के प्लान्स हैं कि वो कोडी रोड्स को अनडिस्प्यूटेड टाइटल के पिक्चर में डाले, डब्ल्यू डब्ल्यू ई टाइटल के पिक्चर में डाले। जो टाइटल है रोमन रेंस के पास, अब उसे डब्ल्यू डब्ल्यू ई चैंपियनशिप कहा जाने लगा है, उसका नाम बदल दिया गया है टाइटल का फिर से। तो ऐसे में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि जो रेसलमेनिया में होने वाला Roman Reigns versus the Rock का मैच है वो अब ट्रिपल थ्रेट मैच भी बन सकता है। दूसरी पॉसिबिलिटी यह है कि फैंस का दिल जीतने के लिए और मामले में ट्विस्ट लाने के लिए, मसाला ऐड करने के लिए जो द रॉक हैं वो इस पिक्चर से हट सकते हैं, वो कोडी रोड्स और रोमन रेंस के बीच से हट सकते हैं कुछ समय के लिए। द रॉक जो है फिर से ये अनाउंस कर सकते हैं कि वो नहीं बल्कि कोडी रोड्स ही रोमन रेंस को रेसलमेनिया में फेस करने वाले। तो दो पॉसिबिलिटीज़ हैं जो सामने निकल कर आ रही है WrestleMania kick off press event से जुड़ी, और ये मुझे लगा कि आपको बताना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट थी है जो कि जुड़ी हुई है रोमन रेंस, द रॉक और कोडी रोड्स के स्टोरी लाइन से। क्योंकि जिस तरीके से द रॉक को हेट मिल रही है, जिस तरीके से कोडी रोड्स को चीयर्स मिल रही है, सपोर्ट मिल रहा है, उसे देखकर लगता है कि जो डब्ल्यू डब्ल्यू है वो भी इस मामले को नहीं बिगाड़ना चाहेगी और जो डब्ल्यू डब्ल्यू है वो हमेशा बेस्ट फॉर the business करती है। तो फिर मुझे यहाँ पर लगता है कि द रॉक अब जो है इस मामले में, इस स्टोरी में एक अहम किरदार निभाने वाले, एक अहम रोल निभाने वाले। तीसरी चीज़ ये भी हो सकती है कि रोमन रेंस और कोडी रोड्स का मैच हो जाए फिक्स, द रॉक खुद कह दें और द रॉक इस मैच के स्पेशल गेस्ट रेफरी बन जाए। तो इससे क्या होगा, द रॉक भी शामिल हो जाएंगे, कोडी रोड्स को भी मैच मिल जाएगा और ब्राह्मा बुल का जो नाम अभी बदनाम हो रहा है वो भी नहीं होगा। तो दोस्तों ये थी एक बड़ी update WrestleMania kick off press event से जुड़ी। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Believe in God and thanks for watching.